Hello friends, welcome to STUDY WITH SMARTNESS. I hope कि आप जहां भी होंगे स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। तो दोस्तों, आज हम कांग्रेस के जो प्रमुख अधिवेशन हुए हैं उनसे संबंधित कुछ प्रश्न देखने वाले हैं जो कि आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही हेल्पफुल होंगे। तो चलिए देखते हैं आपका पहला क्वेश्चन क्या है। तो दोस्तों, आपका जो फर्स्ट क्वेश्चन है कि कांग्रेस का पहला अधिवेशन कहाँ हुआ था। तो दोस्तों, इसमें जो आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा, जो कि है बम्बई में। तो दोस्तों, जो कांग्रेस का पहला अधिवेशन हुआ था वह मुंबई शहर में हुआ था। कब हुआ था? तो अठारह सौ पचासी में हुआ था। अठारह सौ पचासी में पहला अधिवेशन आयोजित किया गया था और उसमें जो अध्यक्ष चुने गए थे पहले अधिवेशन में, उनका नाम था W. C. Benerji, यानी कि व्योमेश चंद्र बनर्जी। ठीक है, इस अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो है गठन किया गया था। W. C. Benerji इसके पहले अध्यक्ष चुने गए थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड आप लोग का है कि कांग्रेस के प्रथम पारसी अध्यक्ष कौन थे। तो इसमें जो आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा, जो कि है Dadabhai Naoroji. दोस्तों, कांग्रेस के जो प्रथम पारसी अध्यक्ष बने हैं उनका नाम Dadabhai Naoroji है और इनको कांग्रेस के दूसरे अधिवेशन में अध्यक्ष चुना गया था। जो कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन हुआ था वह आपका अठारह सौ छियासी में हुआ था कलकत्ता में। ठीक है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड आप लोग का है कि कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन बने थे। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, जो कि है बदरुद्दीन तैयब जी। दोस्तों, कांग्रेस के जो प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बने थे बदरुद्दीन तैयब जी को बनाया गया था और इनको तीसरे अधिवेशन में अध्यक्ष चुना गया था। जो कांग्रेस का तीसरा अधिवेशन हुआ था अठारह सौ सतासी में मद्रास में आयोजित किया गया था। ठीक है, और यहाँ पर इनको अध्यक्ष चुना गया था, जो कि पहले मुस्लिम अध्यक्ष के रूप में चुने गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कांग्रेस के पहले अंग्रेज अध्यक्ष कौन बने थे। तो दोस्तों, इसमें जो आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, जो कि है जॉर्ज यूल। कांग्रेस के पहले अंग्रेज अध्यक्ष बनाए गए थे जॉर्ज यूल और इनको कांग्रेस के चौथे अधिवेशन में अध्यक्ष चुना गया था। और जो आपका चौथा अधिवेशन है ये आपका इलाहाबाद में आयोजित किया गया था। ठीक है, तो चलिए आगे देखते हैं। दोस्तों, हमने जो चार अधिवेशन देखे शुरुआती, बहुत एग्जाम में पूछे गए हैं, तो इनको एक बार फिर से रिकॉल कर लेते हैं। दोस्तों, इसको आप याद रख सकते हैं बकमई से, जिसमें जो बा है आपका बॉम्बे, का से कलकत्ता, म से मद्रास, ई से इलाहाबाद। दोस्तों, जो बॉम्बे है वह अठारह सौ पचासी में हुआ था, कलकत्ता अधिवेशन अठारह सौ छियासी, मद्रास अधिवेशन अठारह सौ सतासी और जो इलाहाबाद अधिवेशन है अठारह सौ अठासी में हुआ था। यहाँ पे जो आपका अध्यक्ष चुने गए थे W. C. Benerji थे, कलकत्ता में Dadabhai Naoroji थे, मद्रास में बदरुद्दीन तैयब जी थे और जॉर्ज यूल आपके इलाहाबाद में अध्यक्ष चुने गए थे। तो दोस्तों, इनको आप जो शुरुआत के चार हैं इनको आप अच्छे तरीके से याद रखिएगा, क्योंकि एग्जाम में बहुत बार जो है शुरुआती चार से ही पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर फाइव आप लोग का है दोस्तों कि कांग्रेस के किस अधिवेशन में पहली बार महिलाओं ने भाग लिया था? कांग्रेस के किस अधिवेशन में पहली बार महिलाओं ने भाग लिया था? तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा, जो कि है अठारह सौ नवासी, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा अठारह सौ नवासी। और यह जो अधिवेशन हुआ था दोस्तों ये आपका बम्बई में हुआ था, ठीक है, मुंबई में अधिवेशन हुआ था। और यहाँ पे जो अध्यक्ष बनाए गए थे विलियम वेडरबर्न को यहाँ पे अध्यक्ष चुना गया था। विलियम वेडरबर्न कौन है दोस्तों? तो ए ओ ह्यूम के जीवनीकार हैं। और जो आपके ए ओ ह्यूम हैं ये आपके कांग्रेस के संस्थापक माने जाते हैं, कांग्रेस का जन्मदाता इनको कहा जाता है, ठीक है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स आप लोग का है कि कांग्रेस के किस अधिवेशन में पहली बार राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम का गायन हुआ था? तो यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा, जो कि है अठारह सौ छियानवे। दोस्तों अठारह सौ छियानवे के कांग्रेस अधिवेशन में पहली बार वंदे मातरम का गायन किया गया था। जो आपका अठारह सौ छियानवे अधिवेशन हुआ था ये आपका कलकत्ता में आयोजित किया गया था, कलकत्ता अधिवेशन के नाम से जाना जाता है। और दोस्तों यहाँ पे जो आपके अध्यक्ष चुने गए थे उनका नाम रहीमतुल्ला सयानी था, ठीक है, रहीमतुल्ला सयानी यहाँ पे अध्यक्ष चुने गए थे। दोस्तों जो आपका बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा वंदे मातरम जो हमारा राष्ट्रीय गीत है उसको लिखा गया है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उन्नीस सौ छह के कलकत्ता अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा, जो कि है Dadabhai Naoroji. Dadabhai Naoroji को उन्नीस सौ छह के जो कलकत्ता अधिवेशन हुआ है उसमें अध्यक्ष के रूप में चुना गया था। इस अधिवेशन में इन्होंने चार प्रस्तावों को अपनाया था, स्वराज, बहिष्कार आंदोलन, स्वदेशी और राष्ट्रीय शिक्षा, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग का है कि कांग्रेस का विभाजन किस अधिवेशन में हुआ था? तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, जो कि है उन्नीस सौ सात। उन्नीस सौ सात में कांग्रेस का विभाजन हुआ था। दोस्तों यह जो उन्नीस सौ सात का अधिवेशन हुआ था ये आपका सूरत में हुआ था, जिसको सूरत अधिवेशन या फिर सूरत विभाजन के नाम से भी जाना जाता है। उन्नीस सौ सात के जो सूरत अधिवेशन के जो अध्यक्ष थे उनका नाम रास बिहारी घोष था, ठीक है। इसमें जो आपका कांग्रेस का जो विभाजन हो गया था वह नरम दल व गरम दल दो गुटों में बट गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ आप लोग का है कि कांग्रेस के किस अधिवेशन में सर्वप्रथम राष्ट्रगान गाया गया था? तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा, जो कि है कलकत्ता। दोस्तों कलकत्ता अधिवेशन में पहली बार राष्ट्रगान गाया गया था और कब गाया गया था? उन्नीस सौ ग्यारह में। कलकत्ता अधिवेशन जो उन्नीस सौ ग्यारह में हुआ था उसमें जो अध्यक्ष चुने गए थे उनका नाम था अध्यक्ष बी एन धर, ठीक है, बी एन धर यहाँ पे जो अध्यक्ष बनाए गए थे। और इसी अधिवेशन में पहली बार जनगण मन गाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर टेंथ आप लोग का है कि कांग्रेस और मुस्लिम लीग में समझौता किस अधिवेशन में हुआ था? तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा, जो कि है लखनऊ। दोस्तों कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में जो समझौता हुआ था वह लखनऊ पैक्ट के नाम से जाना जाता है। दोस्तों जो आपका लखनऊ अधिवेशन हुआ था यह आपका 1916 में हुआ था और यहाँ पे जो अध्यक्ष चुने गए थे उनका नाम था ए सी मजुमदार। और दोस्तों इसी अधिवेशन में कांग्रेस के जो दो गुट बन गए थे, नरम दल और गरम दल, इनके बीच में एकता या फिर आप कहें कि समझौता हो गया था। ठीक है, मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच में जो समझौता हुआ है इसको लखनऊ पैक्ट के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग का है कि कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा, जो कि है एनी बेसेंट। दोस्तों कांग्रेस की जो पहली महिला अध्यक्ष बनी थी वह आपकी एनी बेसेंट को चुना गया था और ये कब बनाई गई थी? तो दोस्तों याद रखिएगा 1917 में जो कलकत्ता अधिवेशन हुआ है वहीं पर एनी बेसेंट को अध्यक्ष के रूप में चुना गया था और ये कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष बनी थी। दोस्तों जो एनी बेसेंट है ये आपकी आयरलैंड देश से थी, कई बार आपसे पूछा गया है तो याद रखिएगा एनी बेसेंट आयरलैंड से थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग का है, सबसे कम उम्र में कांग्रेस के अध्यक्ष कौन बने थे? तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा, जो कि है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद सबसे कम उम्र में कांग्रेस के अध्यक्ष बनाए गए थे और इनकी तब उम्र कितनी थी? 35 वर्ष की उम्र में इनको कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया था। और सबसे पहली बार अध्यक्ष कब बनाए गए थे? तो 1923 के जो दिल्ली अधिवेशन हुआ था उसमें मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग का है कि महात्मा गांधी ने कांग्रेस के किस एकमात्र अधिवेशन में अध्यक्ष रहे थे? तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर जो आपका सी है 1924। दोस्तों 1924 के जो कांग्रेस का जो अधिवेशन हुआ था बेलगांव में, बेलगांव आपका कर्नाटक में है, वहीं पर कांग्रेस के जो पहली बार एकमात्र अधिवेशन में जो है महात्मा गांधी अध्यक्ष के रूप में चुने गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग का है कि कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कब बनी थी? दोस्तों कांग्रेस की जो प्रथम महिला अध्यक्ष बनी थी वो आपकी एनी बेसेंट थी, लेकिन यहाँ पर आपसे पूछा गया कि कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन बनी थी? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, जो कि 1925। दोस्तों 1925 में जो आपका अधिवेशन हुआ था आपका कानपुर में हुआ था, वहीं पर जो आपके अध्यक्ष चुनी गई थी सरोजनी नायडू को चुना गया था और आपकी पहली भारतीय महिला अध्यक्ष चुनी गई थी। ठीक है, और दोस्तों इसी अधिवेशन में जो है सर्वप्रथम झंडा गीत जो आपका है विजयी विश्व तिरंगा प्यारा श्री श्यामलाल गुप्त के द्वारा गाया गया था। 1925 का अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो यह कानपुर में हुआ था।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आप लोग का है कि पूर्ण स्वराज्य का प्रस्ताव कब पारित किया गया था? तो दोस्तों यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा, जो कि उन्नीस सौ उनतीस को। दोस्तों उन्नीस सौ उनतीस का जो अधिवेशन हुआ था आपका लाहौर में हुआ था। लाहौर अधिवेशन में यहाँ पे जो अध्यक्ष चुने गए थे जवाहरलाल नेहरू को यहाँ पर अध्यक्ष चुना गया था। और इसी जो है अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया गया था उन्नीस सौ उनतीस में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आप लोग का है कि कांग्रेस का अधिवेशन सर्वप्रथम गांव में कब हुआ था? दोस्तों जो कांग्रेस का अधिवेशन है सबसे पहली बार गांव में कब हुआ था? तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, जो कि है उन्नीस सौ सैंतीस। दोस्तों उन्नीस सौ सैंतीस में जो आपका पहली बार जो गांव में अधिवेशन हुआ था वह आपका फैजपुर में हुआ था। जो आपका फैजपुर है कहाँ है? ये आपका महाराष्ट्र में है। और यहाँ पर जो अध्यक्ष थे उनका नाम था जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। फैजपुर अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? जवाहरलाल नेहरू थे। उन्नीस सौ सैंतीस में यह अधिवेशन हुआ था। किसी गांव में होने वाला यह पहला अधिवेशन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग का है कि अध्यक्ष पद के लिए सर्वप्रथम मतदान किस अधिवेशन में हुआ था? दोस्तों अध्यक्ष पद के लिए सर्वप्रथम मतदान किस अधिवेशन में हुआ था? तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा, जो कि है त्रिपुरी अधिवेशन। दोस्तों जो आपका त्रिपुरी अधिवेशन हुआ था ये आपका मध्य प्रदेश में है, ठीक है, और उन्नीस सौ उनतालीस में हुआ था। दोस्तों यहाँ पर जो अध्यक्ष चुने गए थे सबसे पहले यहाँ पर जो मतदान में सुभाष चंद्र बोस अध्यक्ष चुने गए थे, लेकिन उन्होंने इस्तीफा दे दिया था, जिसके बाद उनकी जो जगह ली थी वह आपका राजेंद्र प्रसाद के द्वारा अध्यक्ष उनको चुना गया था, ठीक है। दोस्तों उन्नीस सौ उनतालीस में ही सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन किया था। कई बार आपसे पूछा जाता है कि फॉरवर्ड ब्लॉक का जो है स्थापना कब की गई है, तो दोस्तों आप लोग याद रखिएगा सुभाष चंद्र बोस के द्वारा उन्नीस सौ उनतालीस में इसका गठन किया गया था, तीन मई उन्नीस सौ उनतालीस को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग का है कि 1940 से 1945 तक लगातार छः वर्षों तक अध्यक्ष कौन रहे थे? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, जो कि है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। दोस्तों उन्नीस सौ जो आपका चालीस में जो आपका रामगढ़ अधिवेशन हुआ था ये आपका महाराष्ट्र में हुआ था, और वहीं पर जो है अध्यक्ष चुने गए थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। लेकिन उसके बाद 1941 से 45 के बीच में कोई भी अधिवेशन नहीं हुआ था, जिसकी वजह से मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ही छः वर्षों तक जो है आपके अध्यक्ष बने रहे थे, अध्यक्ष के पद पर बने रहे थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन आप लोग का है कि स्वतंत्रता के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा, जो कि है जे बी कृपलानी। दोस्तों जे बी कृपलानी स्वतंत्रता के समय Indian National Congress के अध्यक्ष रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आप लोग का है कि सर्वाधिक कांग्रेस के अधिवेशन अधिवेशन का आयोजन कहाँ हुआ है? सर्वाधिक कांग्रेस के अधिवेशन का आयोजन कहाँ हुआ है? तो इसका जो correct answer option number A है, जो कि आपका कलकत्ता है। दोस्तों कलकत्ता में जो आपका सर्वाधिक दस बार आयोजन किया गया है कांग्रेस के अधिवेशन का। इसके बाद जो आपका बम्बई में सात बार हुआ है, मद्रास में भी सात बार हुआ है, तो याद रखिएगा। क्वेश्चन आप लोग से है कि अठारह सौ पचासी से लेकर उन्नीस सौ उनतीस तक कांग्रेस के सभी अधिवेशन किस महीने में हुए हैं? तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, जो कि है दिसंबर महीने में। ठीक है, अठारह सौ पचासी से लेकर उन्नीस सौ उनतीस तक कांग्रेस के सभी अधिवेशन दिसंबर माह में हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग का है कि किस अधिवेशन में पहली बार कांग्रेसी कार्यकर्ताओं हेतु खादी पहनना अनिवार्य किया गया है? तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा, जो कि है गुवाहाटी अधिवेशन। ठीक है दोस्तों, गुवाहाटी जो आपका अधिवेशन हुआ है आपका उन्नीस सौ छब्बीस में हुआ था, यहीं पर जो है खादी पहनना अनिवार्य कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग का है कि पंडित जवाहरलाल नेहरू कितनी बार कांग्रेस के अध्यक्ष रहे हैं? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा, जो कि है तीन बार। पंडित जवाहरलाल नेहरू कांग्रेस के तीन बार अध्यक्ष चुने गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग का है कि किस अधिवेशन में कांग्रेस के पहले राष्ट्रीय शब्द जोड़ा गया है? किस अधिवेशन में कांग्रेस के पहले राष्ट्रीय शब्द जोड़ा गया है? तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा, जो कि है नागपुर अधिवेशन। दोस्तों नागपुर अधिवेशन अठारह सौ इक्यानवे में हुआ था और इसी अधिवेशन में राष्ट्रीय शब्द को कांग्रेस के पहले जोड़ा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग का है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय वायसराय कौन था? दोस्तों आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके हर एग्जाम में पूछा जाता है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय वायसराय कौन था? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, जो कि लॉर्ड डफरिन। दोस्तों लॉर्ड डफरिन ही भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय वायसराय थे, तो याद रखिएगा। लॉर्ड डफरिन अठारह सौ चौरासी से लेकर अठारह सौ अठासी तक भारत के गवर्नर जनरल थे। लॉर्ड रिपन के बाद अठारह सौ चौरासी में गवर्नर जनरल बने थे। दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में ए ओ ह्यूम के द्वारा की गई है। तो दोस्तों ये हमारे आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ एक बार वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड्स में जरूर शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।